हेललो एवरिवन, एवोल्ट ने लॉंच कर दिया है अपना एक और नया इलेक्ट्रिक स्कूटर जिसका नाम है इवोल्ट-गरूडः इलेक्ट्रिक स्कूटर यहाँ स्कूटर मिड प्राइज रेंज स्कूटर है और इस स्कूटर में सारी फीचर्स ऑफ लेवल हैं और इवोल्ट गरोडा इलेक्टरिक स्कूटर में 250 वाट की DLDC मोटर यूज़ किया गया है और जिसकी टॉप स्पीड है 40 किलोमेटर प्रती घंटेगी और इसमें लिथियम आयन बैटरी का यूज़ किया गया है जो की नॉन रीमूवेबल बैटरी है मतलब कि इस बैटरी को गाड़ी से बाहर नहीं निकाला जासाथ और या लिथियम आयन बैटरी फूल चार्ज होने में 3-4 घंटे का समय लेती है और या इलेक्टरिक स्कूटर सिंगल चार्ज में 80-90 किलोमेटर तक का ट्राइवल कर लेती है और इस स्कूटर में फ्रंट वील में डिस्क ब्रेक और रियर वील में ड्रम ब्रेक देखने को मिल जाता है और उसके बाद अगर हम लोग बात करें इस स्कूटर की बूट स्पेस की तो बूट स्पेस जादा बड़ा नहीं मिलता फिर भी हम लोग इस boot spirit में एक helmet आराम से carry कर सकते हैं और इस scooter में LED headlight, LED tail light, LED indicator light भी देखने को मिल जाती है EVOLT Garuda electric scooter में digital instrument cluster का यूज किया क्या है मतलब कि इसमें काफी सारे features देखने को मिल जाएंगे जैसे कि message alert, calling alert, traveling range, speed और battery status और उसके साथ ही इस electric scooter में USB charging का भी support है मतलब कि हम अपने mobile को इस scooter के जरिये charge भी कर सकते हैं और उसके बाद अगर हम लोग बात करें इस electric scooter की price की तो इस scooter का market price है 79,000 मतलब की 89,000 रुपै या price जगा और states के साब से vary कर रहा है तो ज्यादा नहीं 2-4,000 का ही variation आएगा तो overall इस price range में काफी अच्छी scooter है traveling range भी काफी अच्छी देखने को मिल जा रही है तो ऐसे ही डेली updates के लिए वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्स्क्राइब करें तो थेंक्यू फोर वाचिंग